हेलो फ्रेंड कैसे हो आप लोग उम्मीद करतो हो आप लोग अच्छ होगे स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपके अपनी चैनल के रिकोलन प्रिडिक्शन में है आप लोगों को मालूम है आज है संडे और हम लोग बनाने वाले हैं संडे को फंड है मतलब कि दो मुकाबले खेले जाएंगे डबल हीडर की पहली वीडियो है और दूसरी वीडियो आप लोगों को मिल जाएगी वीडियो को लाइक चैनल को सस्क्राइब जरूर करना जो पहला मुकाबले खेला जाएगा बहुत अच्छा मुकाबले है M.I.V.S. K.K.R. मतलब कि मुंबाई इंडियन वर्सेस कॉलकटा नाइट रैटर्स के बिच में आप लोगों को बहुत अच्छा रोमांचक मुकाबला देखने को मिल जाएगा तो ऐसे में दोनों टीम होगी क्या कुछ पॉस्बल प्लेंग 11 क्या कुछ पॉस्बल चेंजर्स खिलाली क्या कुछ रिकॉर्ड रखते हैं बाकी की बाते वीडियो में फुल डिसकस किया जागा सो विताउट वेस्टिंगे टाइम वीडियो को इस्टार्ट करते हैं दोस्तो अगर आप लोग टेलीग्राम के चानल पे हो तब तो बहुत अच्छी बाते नहीं हो तो आसकते हो आना किस परकार है वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंड बॉक्स में लिंक होगा लिंक के थूँ आप लोग यहाँ पर आसकते हो देखने को मिलेगा बिल्कुल फ्री टिम आप लोगों को यहाँ पर प्रवाइड कराई जाती है तो अगर कोई भी बंदा बेरे नाम से पेट टिम वगरा देता है तो आप लोग समझ जाना किसी गला चानल पे गए हो उमीद है दोस्तों आप लोग यहाँ पर जरूर आ जा पिछ रिपोर्ट की बात करते हैं तो लाल मिट्टी की ग्राउंड रहने वाली है अब होता यह है ना यहाँ पर इक्ट्रा बाउंस वगरा आप लोगों को पिछ से मिलने वाला है पेसर्स जो होते हैं फास्ट बॉलर स्टार्टिंग के ओवर में बहुत अच्छा करके दे स सकते हैं या फिर कोई अधर रिष्टी स्पिनर भी आज अच्छा परफमेंस दे सकते हैं तो देखा जाएगा कौन से क्वाल्टी स्पिनर हैं दोनों टीमों में हैं नीचे आते हैं बात करते हैं head to head मुकाबले की दोस्तों यहाँ भी देखेगा बहुत shocking record देखने को मिल रह है और T20 डोमेस्टिक इस ग्राउंड पर बात किया जाएगा क्या कुछ होता है और recent के भी कुछ मुकाबले देखे जाएंगे 105 टोटल मुकाबले खेले गाएं बैट फर्स्ट करने वाली टीम ने 48 चेज करने वाली टीम ने 57 मुकाबले को वोन किया है तो simple सा concept आप मानके च कहीं लोवेश्ट स्कोर है इस ग्राउंड पर एक और चीज जो कि KKR के फेवर में नहीं है संसर्ट रन बनाके पूरी टीम ओल आउट हो गए थे स्कोरिंग पैटन पर नदर डालते हैं 150 के अंदर 26 ब़र, 150-190 के बीच में भी 26 बर 170-190 के बीच में 33 बर बाकी 190 से ज़ादा यहाँ पर 20 बर स्कोरिंग हुय है अगर 170-190 के बेच में तो फिलाल जो टीम फर्स्ट गाइट करेगी हम लोग इतना मानके चल सकते हैं और अगर 190 बन जाता है तो defend हो सकता है और अगर 160-70 बनता है तो कहीं ने कहीं थोड़ा सा chasing करने वाली team को benefit मिल सकता है। पिछले 5 मुकाबले इस ground पे खेले गाएं जरा से यहाँ पर आप लोग attention देना मुंबाई और CSK का पिछला मुकाबले इसी ground पे खेला गया था। जवाब में chase करने वाली team ने 7 wicket से CSK की team ने won कर लिया था। 157 MI की team बनाई थी जहाँ पे पेसर्स को 4 wicket, spinners को 7 wicket मिला था। इंडिया सिरलंका का international मुकाबले देखिएगा इंडियान टीम ने मातर 2 रनों से won किया था। पेसर्स को 10 wicket, spinners को 3 wicket अब उसके बाद पिछले साल के कुछ मुकाबले हैं। जहाँ पे देखिएगा थोड़ा सा wicket का scenario देख लो और run देख लो तो यहाँ पे एक average score मान के चल सकते हो 157 बना था जो की easily chase हो गया था। वो यहाँ पे 159 बना था यह भी chase हो गया था, यहाँ पे 168 बना था यह भी chase हो गया था। और थोड़ा देखिएगा पेसर्स के खाते में आप लोगों को जादतर wicket यहाँ पे देखने को मिलने वाली है। पिछले जो 5 मुकाबले दोस्तों यहाँ पे खेले गए हैं, 4 मुकाबले तो यहाँ पे chase करने वाली टीम नहीं वोन किया है और एक मुकाबला बहुत ही closely इंडिया की टीम ने वोन किया था जो की international मुकाबला था। तो कहने का sense यह है कि अगर आप 160-170 बनाओगे तो यह इस ground पे safe नहीं रहने वाला है, easily chase हो सकता है। वहीं इसान के संद पिछले दोनों मुकाबले में मतलब 30s में score किया हैं और टीम चाहेगी कि इससे भी बहतर यह scoring करके दे हैं। अब तिलक वर्मा पिछले मुकाबले में वन डाउन खेलना है थे और यह season इनका बहुत अच्छा dream season जा रहा है। पिछले तीनों मुकाबले में कह सकते हो इन्होंने performance दिया है, 122 का score starting भी मिल चुका है। सूरे कुमार यादो देखिएगा वैसे तो ICC T20 TI ranking के नंबर है खिलाडी हैं लेकिन इस IPL इन्होंने कुछ खासा परभावित नहीं किया लेकिन उम्मीदे टीम को इनसे पूरी रहने वाली है। निहाल वधिरा की बात करते हैं बैटिंग इनको नहीं मिली थी। रितिक सुलोकन को एक विकेट मिला था, अर्शद खान पिछले दो मुकाबले से विकेटलेस गया है, प्यूस चॉला को तीन विकेट मिला था। के चल सकते हो, बाकि जो खिलाडी बेंच पे गया हैं आप उनका रिसेंट फॉर्म देख सकते हैं, जोफरा आर्चार को थोड़ा सक कुछ इंजरी का इशू है, अधर्वाइस यह आप लोगों को खेलते हुए दिख सकते हैं, अग जो बालर्स इनके तरफ से मैच के दौरा और केमरून ग्रीन आप लोगों को हो सकता है, आपस में ओवर डिवाइड करें, ठीक है, बात करते हैं, दूसरी जो की केके आर की टीम रहने वाली है, उम्मीद है दोस्तों जो चीज़े मैं आपको बता रहा हूँ, आप लोग अच्छे से समझ रहोगे, और हाँ प्लीज आप लोग यहां से स्क्रीन सोट जरूर कैप्चर करते रहना, तो इनके तब से पिछले मुकाबला हार क्या रहे हैं, गुरबाज के साब नराइन जगदीसन ओपनिंग करते हूँ, गुरबाज का खाता नहीं खुलाता है, वैसे बहुत ही टैलेंटेड अफगानिस्तान के बैट्समन, नराइन जगदीसन, 36 का स्कोर कियाते हैं, लेकिन जैसे कि मैं हर बार कहता हूँ, यह जब डोमेस्टिक खेलते हैं, आईपल भी वैसे डोमेस्टिक हैं, लेकिन जब इस से छोटे लेवल पर आप जाओगे, टी एन पील देखलो, सेयद मुस्ताकली ट्रॉफी विराट कोली हैं, वहाँ पर किये विराट कोली हैं, विंकेटे सहीर, 10 का स्कोर कियाते हैं, लेकिन हालिया फॉम इनका अच्छा है, और नितीस राणा, 75 का स्कोर कियते हैं, पिछले दो मुकाबले से बहुत अच्छा हैं, इन्होंने कपतानी पारी खेली हुई है, बागी पिछले मुकाबले में 6 बॉल पे 6 बाउंडरी भी लगा के आ रहे हैं, रिंकु सिंग, ये खेलाडी न यार उभरता हुआ सितारा है, और मुझको लगता है बहुत जल्दी ये इंडियन टीम में भी डेब्यू करते हुए आप लोगों को दिख सकते हैं, अब शॉकिंग व वरती दोनों important हो सकते हैं, लोकी फरकुशन पिछला दोनों मुकाबला बहुत ही बुरा गया, तो आप लोगों को अगेन हो सकता है, टीम साओधी खेलते हुए दिख जाएं, उमेस यादो पिछले तीन मुकाबले से इनको विकेट का सूरत ही नहीं दिखाए, एक भी विके हो, अगर अगेन ये बॉलिंग करते हैं, तो आप लोगों को देथ में बॉलिंग करके दे सकते हैं, बागी जो खेलाडी बेंच पे गया हैं, आप लोग इनका recent form देख सकते हो, हो सकता है, टीम साओधी को यहाँ पे फिर से मौका दे दिया जाए, और लोकी फरकुशन को ब बॉलर बॉलिंग करते हैं, लेकिन सातवा विकल्प यहाँ पे पिछले मुकाबले में आंद्रे रसल खेल गयते हैं, और मतलब खेल तो रहे हैं, बॉलिंग कर गयते हैं, वैसे option की बात की जाए तो फिर विंके टेस्ट येर का भी option है, लेकिन इनका कम chance मान के चलना मुझक को लगता है, अंद्रे रसल अगेन बॉलिंग कर सकते हैं, बात करते हैं, टॉप पर्फोर्मर्स जब ये दोनों टिम आपस में खेलती हैं, तब कौन से खेलाडी निकल के आते हैं, तो सबसे पहले देखिएगा, यहाँ पे आप लोगों को नाम देखने को मिल रहा है, रोह स्ट्राइक रेट इनका है, विंकटे सायर जरा ध्यान देना, तीन ही मुकाबले 146 रन 173 के उसात है, पलस इनका हालिया फॉर्म जो इस सीजन चल रहा है, वो भी बहुत बहतरी ने, 153 की श्ट्राइक रेट भी है, वेनू पे बात करते हैं, जब इन दोनों टिमों के खेलत हैं, तब कौन से खेलारी स वेनू पे अच्छा पफरमेंस देते हैं, वेनू पे देखिएगा, आप लोगों को टिम डेवीड का नाम देखने को मिल रहा है, 4 मुकाबले 127 रन 42 के उसात है, रसल की 33 के उसात है, 10 मुकाबले 166 रन 176 का इस्ट्राइक रेट भी है, रिंकू सि आप लोगों को बताया, समझाया, आप लोगों को बताया, समझाया, आप लोग अच्छे से समझ गए होगे, बाकि कॉल कटा नाइट राइडर्स के इनके ओवरॉल जितने खेलाड़ी हैं, पूरे करियर का डाटा लिखा हुआ है, जो कि हम लोगों ने अल्रेडी कई बाल आप लोग चाहोत यहां से स्क्रीन सॉट ले लोगों गया, बाकि बताऊंगा सेम ठिंग तो वीडो लंबी हो जाएगी, जो कि मैं नहीं चाहता हूं करना, तो आप लोग चाहोत स्क्रीन सॉट ले लो, डेविड वीज वागारा, खेलेंगे, तो आप लोग देख सकते हो, बाकि अगर कोई भी खेलेगा तो आफ्टर टोस्त मैं आप लोगों को टेली ग्राम पर अपडेट करीदूंगा कोई दिक्कत की बात नहीं है हाँ रेली मेडरेट खेले ते राइट आम फर्स्ट बॉलिंग करते हैं अगर कोई भी खेलेट अगर अच्छे खेलाडी रहने वाले हैं तो अगर कोई भी खेलाडी अंदर बाहर जाता है तो आप लोग चाहो तो यहां से देख सकते हैं पर रेफरल आप लोगों को इसी परकार मिलता रहेगा बहुत सारे बेनिफीट है आप लोग एक बर खुद भी यहां पर ट्राई करना मज़ा आने वाला है फिरे इंट्री आप लोगों को देखने को मिल रही है पांच रुपे में आप लोग नोईज का इयरपोर्ट जी सकते हो समसंग का फोन जी सकते हो गैजेट लिग एड होती है खेर अभी एड नहीं है लेकिन हो जाएगी आप लोग चिंता मत करो बागी थोड़ा सा देखो हेड टो एड में मैं आप लोगों को कमी सान यहाँ पे दिखाता हूँ बावन सो में दस हजार की विनिंग कर सकते हो जो कि सेम ड्रीम वाले संता वन सो पचास लेते हैं तो सेम लिग के लिए सेम विनिंग के लिए जादा देने का कोई सेंस बनता नहीं आप भी समझधार हो तो प्लीज एक बर जरूर यहाँ पे आप लोग ट्राई करना ठीक आपके भले के लिए मैं बोल रहा हूँ बात करते हैं दोस्तों विकेट कीपर आप्शन से तो फिलाल मैंने इसान किसन को लिया गुरबाज का उप्शन है बहुत सारे लोग दोनों को ट्राई करेंगे लेकिन मुझको नहीं लगता है कि दोनों बेस्ट रहने वाले आपकी किसी एक को लेना जादा बहतर रहने वाला है मैंने फिलाल के लिए इसान किसन को लिया है जग दीसन को GL में ट्राई करके चल्ज लगते हो बैटिंग सेक्षन से नितीस राणा, रोहिस सर्मा और स्थूर कुमर यादो को मैंने ट्राई किया है अब रिंकु सिंग कंसिस्टेंसी के साथ परफोमेंस कर रहे है और बैटिंग सेक्षन में देखेगा सबसे ज़्यादा पॉइंट इन्हों नहीं मतलब प्रवाइड किया है लेकिन इनको लेने का मतलब यह हुआ ना कि इनका बैटिंग करम नीचे रहने वाला तो अगर आपको लगता है कि KKR का टॉप ओडर फ्लॉप होगा तब ऐसे सिच्वेशन में यह काम करके दे सकते हैं तो फिलाल के लिए मैंने कुछ सोचता हूँ इनको ड्रॉप किया है तिलाक वर्मा का भी ऑप्शन है यहाँ पे अब देखो दोनों टीमों के तरफ से अच्छे-च्छे खिलाड़ी हैं और आप लोगों को मालू में 22 में से हम सिर्फ 11 खिलाड़ी अपने टीम में रख सकते हैं तो यह मुकाबला थोड़ा सा रिस्की रहने वाला है स्मॉल लिए के पॉइंट ओफ यूस है अब आप चाहो तो फिलाल के लिए ऐसा मैं करता हूँ सूरिया को ड्रॉप करके विंकेटे सायर को टीम में ले लेता हूँ जिनका की हालिया फॉर्म भी अच्छा है और हेड टूर्ड में जैसे कि मैंने रिकॉर्ड दिखाया था वो भी बहता रहा है बात करते हैं अल राउंडर सेक्षन से सुनील नारायर अंद्रे रसल पिछले मुकाबले में बॉलिंग कर गया है तो हो सकता है आगेन बॉलिंग कर जाए ग्रीन देखो अब मिडेल ओडर में खेल रहे हैं लेकिन अच्छी बात यह है कि यह बॉलिंग भी देने वाले हैं तो इस वाज़ास मैंने ट्राई किया है शाडूल ठाकूर को फिर मैंने यहां से ट्राई किया है फिलाल के लिए यह चाराल रांडर मेरी टीम में जगा बना रहे हैं बॉलिंग सेक्षन से देखेगा जैसन बैरंडोफ वरुन चकरवर्ती न अगर सेकेंड बॉल करेंगे तब जादा बहतर विकल्प रह सकते हैं प्यूस चॉला के बारे में भी सेम ठिंग मैं कहना चाहू फिलाल के लिए कुछ इस परकार के टीम बन के रेडी हो रही है जहां पर कैप्टन मेरे निती स्राणा है विसी के तौर पर मैं फिलाल के लिए तुछ ग्रीन के साथ जा रहा हूं लेकिन हो सकता है विंकेटे सायर को कर दू हेड़ टूर्ड का बहुत अच्छा है इनका अच्छा विकल्प है आज आना टेलीग्राम पे आप लोगों को आफ्टर टॉस जो भी होगा यहीं पर बताया जाएगा तो वीडियो को लाइक भी कर देना चानल को सस्क्राइब भी आप लोग अवेश्य कर लेना बाकी मिलते हैं को और अच्छी वीडियो के साथ तब तक अगले गुडवाज चेक किया रहा है